अध्याय चौदा उनसे कहा कि तुम में से ऐसा कौन है जिसका गधा या बैल कुए में गिर जाए और वो सब्त के दिन उसे तुरंत बाहर न निकाल ले वे इन बातों का कुछ उत्तर ना दे सके जब उसने देखा कि नेवता हारी लोग क्योंकर मुख्य मुख्य जगह चुन लेते हैं तो एक द्रिस्टांत देकर उनसे कहा जब कोई तुझे ब्याह में बुलाए तो मुख्य जगह में न बैठना कहीं ऐसा न हो कि उसने तुझसे भी किसी बड़े को नेवता दिया हो और जिसने तुझे और उसे दोनों को नेवता दिया है आकर तुझसे कहे कि इसको जगह दे और जब तुझे लजजित होकर सबसे नीची जगह में बैठना पड़े पर जब बुलाया जाए तो सबसे नीची जगह जा बैठ कि जब वो जिसने तुझे नेवता दिया है आए तो तुझसे कहे कि हे मित्र आगे बढ़कर बैठ तब तेरे साथ बैठने वालों के सामने तेरी बढ़ाई होगी क्योंकि जो कोई अपने आपको बढ़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा और जो कोई अपने आपको छोटा बनाएगा वो बढ़ा किया जाएगा तब उसने अपने नेवता देने वाले से भी कहा जब तू दिन का या रात का भोज करे तो अपने मित्रों या भाईयों या कुटंबियों या धनवान पडोसियों को न बुला कहीं ऐसा न हो कि वे भी तुझे नेवता दे और तेरा बदला हो जाए परन्तु जब तु भोज करे तो कंगालों, तुंडों, लंगडों और अंधों को बुला तब तु धन्य होगा क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने को कुछ नहीं परन्तु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा उसके साथ भोजन करने वालों में से एक ने ये बातें सुनकर उससे कहा धंड है वो जो परमेश्वर के राच्चे में रोटी खाएगा उसने उससे कहा किसी मनुष्य ने बड़ी जेवनार की और बहुतों को बुलाया जब भोजन तयार हो गया तो उसने अपने दास के हाथ नेवता हारियों को कहला भेजा कि आओ अब भोजन तयार है पर वे सब के सब क्षमा मांगने लगे पहले ने उससे कहा मैंने खेत मोल लिया है और अवश्य है कि उसे देखूं मैं तुझसे बिनती करता हूँ मुझे क्षमा कर दे दूसरे ने कहा मैंने पांच जोडे बैल मोल लिये हैं और उन्हें परखने जाता हूँ मैं तुझसे बिनती करता हूँ मुझे क्षमा कर दे एक और ने कहा मैंने ब्याह किया है इसलिए मैं नहीं आ सकता उस दास ने आकर अपने स्वामी को ये बातें कह सुनाई तब घर के स्वामी ने क्रोध में आकर अपने दास से कहा नगर के बाजारों और गलियों में तुरंत जाकर कंगालों, तुंडों, लंगडों और अंधों को यहां ले आओ दास ने फिर कहा, हे स्वामी, जैसे तू ने कहा था वैसे ही किया गया है और फिर भी जगा है स्वामी ने दास से कहा, सडकों पर और बाडों की ओर जाकर लोगों को बर्बस ही ले आ, ताकि मेरा घर भर जाए क्योंकि, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ कि उन नेवते हूँ में से कोई मेरी जेवनार को न चकहेगा और जब बड़ी भीड उसके साथ जा रही थी, तो उसने पीछे फिर कर उनसे कहा यदि कोई मेरे पास आए और अपने पिता और माता और पत्नी और लड़के वालों और भाईयों और बहिनों वरन अपने प्राण को भी अप्रिय न जाने तो वो मेरा चेला नहीं हो सकता और जो कोई अपना क्रूस न उठाए और मेरे पीछे न आए वो भी मेरा चेला नहीं हो सकता तुम में से कौन है कि गड़ बनाना चाहता हो और पहले बैठ कर खर्च न जोड़े कि पूरा करने की बिसात मेरे पास है या नहीं कहीं ऐसा न हो कि जब नेव डाल कर तयार न कर सके तो सब देखने वाले ये कहकर उसे ठटों में उड़ाने लगें कि ये मनुष्य बनाने तो लगा पर तयार न कर सका ये कौन ऐसा राजा है जो दूसरे राजा से युद्ध करने जाता हो और पहले बैठ कर विचार न कर ले कि बीस हजार लेकर मुझ पर चड़ा आता है क्या मैं दस हजार लेकर उसका सामना कर सकता हूँ अथवा नहीं नहीं तो उसके दूर रहते ही वो दूतों को भेज कर मिलाप करना चाहेगा इसी रीति से तुम में से जो कोई अपना सब कुछ त्याग न दे तो वो मेरा चेला नहीं हो सकता नमक तो अच्छा है परन्तु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए तो वो किस वस्तु से स्वादिष्ट किया जाएगा वो न तो भूमी के और न खाद के लिए काम में आता है उसे तो लोग बाहर फेंग देते हैं जिसके सुनने के कान हो सुन ले करशuire वो ज अबसे पर स्वादिता हैं legitimately ले तो कि Candace स्वाद किस वस्तु से सकते हैं अभाए झाल keeping पर स्वाद करह जादbla़त कित ऺ WORल